sex समस्याओं पर चुप्पी घातक विश्व प्रसिद्ध sexologist SK Jain से खास बातचीत। भारत में आज भी sex समस्याओं के बारे में बात करने से लोग कतराते हैं। इसके चलते लोग अपनी sex संबंधी समस्या किसी से कह नहीं पाते और इलाज के लिए यूं ही भटकते रहते हैं। विश्व प्रसिद्ध sexologist SK Jain से हमने बात की और कुछ कॉमन सवालों के जवाब उनसे लिए। sex एक ऐसा शब्द है जिसे सुनते ही लोग या तो शर्मा कर चुप्पी साध लेते हैं या उनकी भौहें तन जाती हैं। कई लोग इस शब्द को मुंह से निकलने पर भी नाराज हो जाते हैं, पर sex संबंधी समस्याएं आपके मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य पर बुरा असर डाल सकती हैं। इनको छुपाने के बजाय इन पर खुलकर बात करना बेहद आवश्यक है। भारत के अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त sexologist SK Jain के लखनऊ और दिल्ली में burlington clinic प्रा ली स्थित हैं। ये क्लिनिक निराश लोगों के लिए उम्मीद की एक किरण है जो खोए चेहरों पर मुस्कान लौटाने का काम कर रहे हैं। SK Jain अपने तजुर्बे और प्रतिभा के दम पर न सिर्फ भारत बल्कि विदेशों में भी सुर्खियां बटोर रहे हैं। 1974 में लखनऊ विश्वविद्यालय से BMS, Bachelor of Ayurveda and Modern Medicine एवं सर्जरी जैन ने पिछले सैंतालीस साल में हजारों sex रोगियों का सफलतापूर्वक इलाज किया है। इन चिकित्सकीय उपलब्धियों की वजह से उन्हें भारत के साथ साथ ब्रिटेन, अमेरिका, यूएई, जर्मनी जैसे देशों में कई अवार्डों से सम्मानित किया जा चुका है। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू से चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार प्राप्त करते हुए सारांश जैन। विश्व प्रसिद्ध sexologist SK Jain से बातचीत के कुछ अंश। सवाल भारत में आमतौर पर लोग sex के बारे में बात करने से कतराते क्यों हैं? SK Jain ऐसा पुरातन मानसिकता की वजह से है। इसके चलते लोग अपनी sex संबंधी समस्या किसी से कह नहीं पाते और इलाज के लिए यूं ही भटकते रहते हैं। sex को लेकर अगर मन में कोई शंका है, कोई शारीरिक समस्या है या जीवन में इससे जुड़े आनंद का अभाव है तो उचित परामर्श और इलाज जरूरी हो जाता है। ऐसे समय में जब इंटरनेट, टेलीविजन, अखबार और होर्डिंग सहित सड़क किनारे की दीवारें विभिन्न प्रकार के।
लुभावने विज्ञापनों से पटी पड़ी हैं, तब इस समस्या को लेकर हिचक या चुप्पी इंसान की दुर्गति कर देती है। Drsaransh jain को best sexologist इन इंडिया का अवार्ड प्रदान करते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ। सवाल भारतीयों के बीच sex की समस्या कितनी बड़ी है? क्या वाकई यह एक ऐसी समस्या है जिसे अलग से देखने और समझने की जरूरत है? SK Jain ही ये समस्या बहुत बड़ी है और लोग अक्सर शर्म और झिझक के कारण इसे नहीं स्वीकारते। सिर झुकाकर समाज में जीने से बेहतर है अपनी नपुंसकता को दूर भगाएं और बेझिझक यौन रोग विशेषज्ञ से संपर्क करें। आज के दौर में लोग यौन भ्रांतियों का शिकार हैं, जो तार्किक रूप से बिल्कुल निराधार हैं। ऐसे तनाव में जीने से पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का स्तर बहुत गिर जाता है और ऑक्सीटोसिन का स्राव काफी धीमा हो जाता है, जो sex के अभिलाषियों के लिए एक श्राप का रूप ले लेता है। ऐसी समस्याओं को नजरअंदाज करने से रोग और विकराल रूप ले लेता है। इन परिस्थितियों में तुरंत डॉक्टरी परामर्श एवं उपचार की आवश्यकता है। सवाल किसी भी महिला या पुरुष की sex लाइफ कितनी होती है? SK Jain आमतौर पर पुरुषों की sex लाइफ 60-70 वर्ष की उम्र तक होती है। उम्र के साथ साथ sex ड्राइव, जिसको लिबिडो कहते हैं, कम होती जाती है। ज्यादातर इसकी वजह कई अन्य शारीरिक या मानसिक बीमारियां होती हैं। महिलाओं के लिए आमतौर पर sex लाइफ 50 के बाद खत्म होने लगती है। प्रेगनेंसी के बाद से लेकर मेनोपॉज तक उनका लिबिडो घटता ही जाता है। ये शरीर में पैदा होने वाले ईस्ट्रोजन लेवल के ऊपर नीचे होने के कारण होता है। हालांकि मैंने अपने अनुभव में देखा है कि पुरुषों में sex लाइफ की कोई उम्र नहीं होती। यह पुरुष पर निर्भर करता है कि वह कितना अपने स्वास्थ्य को मेंटेन रखता है तथा खान पान के द्वारा अपनी इम्यूनिटी sex पावर कितना बेहतर रख पाता है। इसके अलावा आयुर्वेदिक औषधियों का उपयोग भी कारगर साबित हो सकता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉ हर्षवर्धन से स्वास्थ्य भारत रत्न अवार्ड प्राप्त करते हुए Drsaransh jain. सवाल है, एक स्वस्थ और सामान्य sex लाइफ के क्या संकेत हैं? किन लक्षणों को हम समस्या माने? SK Jain सामान्य तौर पर sex समस्याओं के लक्षण इस प्रकार के होते हैं। एक, शीघ्रपतन, premature ejaculation. Sex के समय चरम सुख से पहले ही वीर्य निकल जाने की समस्या को शीघ्र पतन कहते हैं।
दो, sex की इच्छा की कमी होना, loss of libido. कामेच्छा का अर्थ है यौन संबंधों की कमी या संभोग करने में रुचि समाप्त हो जाना। कामेच्छा की कमी अक्सर वैवाहिक जीवन में तनाव उत्पन्न करती है। तीन, यौन प्रदर्शन में कमी आना, स्पर्मेटोरिया। ऐसी समस्या धीरे धीरे समय के साथ बढ़ सकती है या अचानक पैदा हो सकती है, जिसके कारण यौन गतिविधि के एक या अधिक चरणों में पूरे या आंशिक तौर पर भाग लेने में अक्षमता हो सकती है। यौन समस्याओं का कारण शारीरिक, मानसिक या दोनों हो सकते हैं। चार, लिंग में तनाव की कमी, erectile dysfunction. यदि पुरुष लिंग में तनाव बनाए रखने में असमर्थ है तो उसे erectile dysfunction से पीड़ित कहा जाता है। पाँच, संतानहीनता, ओलिगोस्पर्मिया। पतला या पानी की तरह वीर्य एवं स्खलन के दौरान वीर्य की मात्रा में कमी या शुक्राणुओं का न बनना एवं गतिशीलता में कमी जो संभावित प्रजनन समस्याओं का संकेत देता है। छह, प्रमेह धातु या dhat, स्पर्मटोरिया। मल या पेशाब के समय वीर्य निकलने को प्रमेह धातु या dhat क्षीणता कहते हैं। सेवन डॉट स्वप्न दोष, nightfall. सोते समय वीर्य के निकल जाने को स्वप्न दोष कहते हैं। इसके अलावा कुछ लक्षण स्त्रियों में भी पाए जाते हैं, जैसे बंद माहवारी, माहवारी का नियमित न होना, प्रदर लिकोरिया, सफेद पानी। कामेच्छा में कमी। अगर आप इनमें से किसी भी प्रकार के रोग या उनके लक्षणों से ग्रसित हैं तो आपको तुरंत किसी चिकित्सीय विशेषज्ञ के परामर्श की आवश्यकता है। आयुर्वेदिक इलाज में अपने योगदान के लिए यूएई सरकार द्वारा सम्मान प्राप्त करते हुए सारांश जैन। सवाल sex संबंधी समस्याएं शारीरिक हैं या मानसिक? क्या दोनों का अलग अलग उपचार जरूरी है? S K Jain sex समस्याओं का उचित इलाज न होने से बुढ़ापे जैसी समस्या शुरू हो जाती है। sex समस्याएं इंसान की रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी कम कर देती हैं, जिससे sex हार्मोन बनना भी कम हो जाता है और व्यक्ति डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। पाचन शक्ति और हृदय की क्षमता सहित शरीर के तमाम हिस्सों पर इसका विपरीत असर पड़ता है। साथ ही समय से पहले ही दुर्बलता और बुढ़ापे के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। एक बहुत बड़ी भ्रांति है जो sex संबंधी समस्या को मनोरोग या मानसिक मानकर खारिज कर देती है। रोगी को उचित चिकित्सक से परामर्श व इलाज करवा कर sex समस्या का समाधान करवाना चाहिए। इससे व्यक्ति की शारीरिक व मानसिक समस्याएं खत्म हो जाती हैं और जीवन खुशियों से भर जाता है।
अमूमन मैंने अपने अनुभव से देखा है कि sex समस्याएं पूर्ण रूप से मानसिक नहीं होती हैं। हाँ, इसका कुछ प्रतिशत मानसिक समस्या हो सकता है। कई बार लोग आदमी अपनी शारीरिक समस्या को मानसिक समस्या समझ बैठते हैं, जो कि गलत है। इसके लिए चाहिए कि रोगी किसी भी विशेषज्ञ sexologist से मिलकर उपचार कराए। परिचय। ड. एस. के. जैन अपनी सिद्ध दवाओं की फैक्ट्री और लेबोरेटरी में भरपूर समय बिताकर जहां अपनी दवाओं को पहले से कहीं अधिक कारगर बनाने में जुट हैं, वहीं वह अपने रोगियों के लिए भी हमेशा उपलब्ध हैं। लखनऊ और दिल्ली के क्लिनिक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सुविधा है, जहां सेड एस के जैन रोगियों से आमने सामने बात करते हैं और उनकी समस्याओं का सफल निदान करते हैं। ड. एस के जैन से टीवी पर भी रूबरू हुआ जा सकता है। उनके इंटरव्यू कई प्रतिष्ठित टीवी चैनलों पर नियमित रूप से प्रसारित किए जाते हैं, जिनमें वो दर्शकों के sex संबंधी सवालों के जवाब देते हैं। जैन से उनकी हिंदी और अंग्रेजी वेबसाइट के माध्यम से भी संपर्क किया जा सकता है।
आप खुश तो।